अस्सलाम वालेकुम। इस diwali पे आप इस laddu को ज़रूर ट्राई करें। इसे malai laddu कहते हैं। बहुत ही कम इंग्रेडिएंट से ये मिठाई बन जाती है और अपने हाथों से खुद इसे घर पे बनाओगे तो आप भी हैरान रह जाओगे कि ये laddu आपने बनाई है, इतनी डिलीशियस लगती है कि मेहमान भी पूछेंगे कि ये कैसे बनाई है। तो चलिए इसे झटपट बनाना शुरू करते हैं। तो इसके लिए पहले मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कर दें, जो कि बिल्कुल फ्री है, और बेल आइकन का नोटिफिकेशन ऑन कर दें। इससे आपको मेरी वीडियो सबसे पहले देखने को मिलेगी।
तो उसके लिए सबसे पहले हमें लेनी है एक लीटर यहाँ पे दूध। ये मैंने काउ मिल्क ली है, आप कोई से भी मिल्क से ये laddu बना सकते हैं। तो इसे हाई फ्लेम पे एक उबाल आने तक हम वेट करेंगे। तो यहाँ पे देखिए इसमें उबाल आने लग गई है। तो इस पॉइंट पे हम गैस फ्लेम को ऑफ कर देंगे और इसमें ऐड करेंगे दो चम्मच विनेगर। आप चाहें तो नींबू से भी इसे छेना फाड़ सकते हैं। यहाँ पे दो चम्मच डालेंगे और ये छेना हम फाड़ लेंगे। अच्छी तरह से ये छेना फट चुका है। अब इसे हम छान लेंगे। एक छन्नी में कोई भी कपड़ा डालकर, कॉटन का कपड़ा ले लें या मलमल का, जो भी आपके पास हो, डालकर इस छेने को हम छान लेंगे। छानने के बाद ये पानी को हम साइड कर देंगे। फिर दूसरा बाउल लेकर के इसे रखेंगे। इसे हम तीन चार बार अच्छी तरह से इसका, इसे हम वॉश करेंगे। इसका जो हमने खटास डाली है, जो विनेगर डाली है, उसे निकाल लेंगे अच्छी तरह से धोकर। अब जो एक्स्ट्रा पानी है इसका निचोड़ कर हम निकाल लेंगे। इस तरह जितना भी पानी हो अब अच्छी तरह से निचोड़ कर हाथों से निकाल लें। फिर यहाँ पे दूसरी साइड पे हम गैस फ्लेम पे रखेंगे, हाई फ्लेम पे रखेंगे एक लीटर। यहाँ पे फिर से मैंने दूध ली है, हाफ कप चीनी ली है और इसमें ऐड करेंगे तीन छोटे चम्मच मिल्क पाउडर। हल्का सा दूध गर्म हो जाए तभी मिल्क पाउडर डालें, तो उससे क्या होना, मिल्क पाउडर अच्छी तरह से घुल जाती है। एक बार इसे चला देंगे और इसे हम तब तक दूध को पकाएंगे हाई फ्लेम पे जब तक दूध वो सूख कर रिड्यूस होकर एक हिस्सा ना बच जाए। अब यहाँ पे दूसरे बर्तन में ये छेना को हम निकाल लेंगे, हाथों से तोड़ लेंगे और इसे खूब मसलेंगे। इसके दाने जो भी हैं मोटे दाने, इसे हम बारीक कर लेंगे मसलते हुए। खूब मसलना है, करीब दस मिनट लग जाएंगे और इसे मसलते हुए तो ये अच्छी तरह से इसमें चिकनाहट आ जाएगी, इसके दाने ख़त्म हो जाएंगे। तो इस तरह से देखें ये हमें मसल कर ये तैयार कर लेना है। ये काफ़ी चिकनी हो गई है। अब यहाँ पे देखें दूध ये लगभग एक हिस्सा बच चुका है, मतलब तीन हिस्सा इसका सूख चुका है। अब इसमें आधी छोटी चम्मच इलायची पाउडर और यहाँ पे हाफ कप malai ले रही हूँ। ये घर पे ही दूध पे जमी हुई malai है। अब इसे डालने के बाद अच्छी तरह से मिला लेंगे, तीन से चार मिनट और पका लेंगे दूध को। उसके बाद इसमें ऐड करेंगे ये हमने जो छेना डाली थी वो कर तैयार करके रखी थी ना, वो डाल देंगे। फिर इसे लगातार चलाते हुए हमें हाई फ्लेम पे ही तब तक पकाना है जब अच्छी तरह से ये दूध पूरी तरह सूख न जाए। जो छेना हमने डाला है वो अच्छी तरह से दूध के साथ सूख कर इस तरह से इस पॉइंट पे आ जाए, तब तक हम इसे सुखाएंगे हाई फ्लेम पे ही। तो ये देखिए सूख चुकी है अच्छी तरह से, दूध इसमें छेना के साथ सूख चुका है। अब गैस फ्लेम को ऑफ करेंगे और इसे ठंडा होने के लिए रख देंगे।
ठंडा होने के बाद ही हम इसके laddu बनाएंगे। तो देखिए छेना इस तरह से ठंडा होने के बाद सूख जाता है। अगर आपका छेना ना सूखे तो उसमें आप ताज़ी ब्रेड ले लें दो या तीन और उसके वाइट हिस्से को ग्राइंडर जार में चलाकर इसमें मिला लें तो आपका छेना बिल्कुल इसी तरह ड्राई हो जाएगा। अब इसमें एक चम्मच इस तरह से लेंगे और laddu बनाएंगे। Laddu की साइज़ आप अपने हिसाब से छोटी बड़ी कर सकते हैं। तो ये मैं मीडियम साइज़ बना रही हूँ। तो सारे laddu इसी तरह हम तैयार कर लेंगे।
तो देखिए इस तरह से मैंने सारे laddu तैयार कर लिए हैं। अब इसके ऊपर दूध में भिगे हुए, हल्के गर्म दूध में मैंने केसर को पहले भिगो कर रखी थी, इस तरह से इसके ऊपर गार्निश करेंगे, बिल्कुल हलवाइयों जैसी ये laddu दिखे और ऊपर से थोड़ा सा पिस्ता से डालकर इसे गार्निश कर लेंगे। तो लीजिए ये हमारी बहुत ही डिलीशियस और बहुत ही अमेजिंग malai laddu बनकर तैयार है। आप बिल्कुल हलवाइयों जैसे घर पे ही बना सकते हो। इस diwali पर ये laddu ज़रूर ट्राई करें, बहुत पसंद आएगी। चलिए मैं इसे आपको तोड़ कर दिखाती हूँ कि ये अंदर से कितनी वाइट और सॉफ्ट बनी है। बहुत ही डिलीशियस बनती है ये laddu, आप एक बार ज़रूर ट्राई करें। तो आपको ये मेरी रेसिपी कैसी लगी इसका फीडबैक ज़रूर दें। पसंद आई हो तो लाइक शेयर ज़रूर करें। चैनल पर पहली बार आए हैं तो बिना सब्सक्राइब किए ना जाएं। मेरे वीडियो को देखने के लिए बहुत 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 शुक्रिया। जल्दी मिलती हूँ नई रेसिपी के साथ। अल्लाह हाफिज़।